हेलो गाइस, मेरा नाम Mahendra Verma है और करंटली मैं NTPC में as an executive engineer work कर रहा हूँ। और इस वीडियो में हम लोग IOCL 2022 के थ्रू जो इंटरव्यू होने वाले हैं उसके प्रिपरेशन की strategy डिस्कस करेंगे। लास्ट ईयर मैंने इंटरव्यू दिया था तो मैं अपने एक्सपीरियंसेस जो मुझसे क्वेश्चंस पूछे गए थे इंटरव्यू में वो डिस्कस करेंगे। One by one each and everything देखेंगे अबाउट द इंटरव्यू. तो हम लोग आज का डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। इस प्रेजेंटेशन में हम लोग बात करेंगे IOCL के इंटरव्यू की, जो 2022 के थ्रू शॉर्ट लिस्टिंग आ चुकी है और उसके बाद हमें मेन फोकस रहता है इंटरव्यू के लिए प्रिपरेशन कैसे करना है, किन टॉपिक्स पर ज़्यादा ध्यान देना है और IOCL किस तरह से इंटरव्यू कंडक्ट कराता है। तो वन बाय वन देखते हैं। आईडी कार्ड डिस्ट्रीब्यूशन, जैसे ही आप IOCL की इंटरव्यू साइट पर पहुंचोगे तो आपको वहाँ एंट्रेंस गेट पे ही एक आईडी कार्ड दे दिया जाएगा, जिसमें आपका name, roll number, batch number, कुछ स्पेसिफिक इंफॉर्मेशन होंगी जो आपके ग्रुप डिस्कशन, ग्रुप टास्क और जो इंटरव्यू होने वाला है उसमें उनका यूज होगा। आईडी कार्ड लेते ही आपको एक प्रेजेंटेशन हॉल में भेजा जाएगा। प्रेजेंटेशन हॉल में जैसे ही पहुंचोगे IOCL की तरफ से रिप्रेजेंटेटिव होंगे, वो आपको हॉल में सीटिंग अरेंजमेंट जो होगा उस सीटिंग अरेंजमेंट उसके अकॉर्डिंग आपको बिठाएंगे। प्रेजेंटेशन में आपको कंपनी के बारे में बेसिक इन्फॉर्मेशन देंगे, लाइक कि IOCL एक डाउन स्ट्रीम कंपनी है। डाउन स्ट्रीम कंपनी का मतलब होता है कि ये क्रूड ऑयल ONGC से लेती है, उसे रिफाइन करती है, रिफाइन करने का यूजेबल बनाती है और उसके बाद में जो हमारे रिटेलर्स हैं ऑल अक्रॉस द इंडिया और आउटसाइड ऑफ इंडिया, उन सबको ये क्या करती है, डिस्ट्रीब्यूट करती है। जैसे प्रेजेंटेशन के मैंने फर्स्ट पॉइंट रखा है, Indian Oil has launch its official brand mascot Indian Oil Rhino. तो ये कुछ पर्टिकुलर वर्ड्स हैं प्रेजेंटेशन में या पर्टिकुलर पॉइंट्स है वो तुम्हें याद रखना है क्योंकि एचआर राउंड में ये पूछे जा सकते हैं तुमसे। फिर उसके बाद में और IOCL अपने जिन डिविजन्स में काम करता है उनके बारे में आपको बताएंगे कि रिफाइनरी डिवीजन होता है, मेनली इसके थ्री डिविजन्स हैं, refinery one, the second one is pipeline division and marketing division. उसके बारे में आपको बेसिक इन्फॉर्मेशन बताएंगे प्रेजेंटेशन में कि किस तरह का काम है इसमें। And then Indian Oil Corporation, the future of Indian energy, the future of India energy, उसके बारे में आपको बेसिक थिंग्स कंपनी में इसका कितना रेवेन्यू जनरेट होता है और strongest support from the government of India किस तरह से, largest refinery in the country कहाँ पर है, पैन इंडिया पाइपलाइन इंफ्रास्ट्रक्चर है वो एक्चुअल में कहाँ है, leading market share across the portfolio and R and D में किस तरह से इसकी रिसर्च एंड डेवलपमेंट प्रोडक्ट्स चल रहे हैं और IOCL अपना बिजनेस किस एरिया में एक्सपेंड कर रहा है। लाइक like, uh, मैंने लास्ट टाइम जब प्रेजेंटेशन अटेंड किया था तो उन्होंने जैसे पॉलीमर्स में काम कर रहे थे, रिन्यूएबल एनर्जी रिसोर्सेज में काम कर रहे थे, कुछ uh, जो इंडियन ऑयल है उनके ऑक्टेन नंबर को इंक्रीज करके कोई मोर एफिशिएंट फ्यूल को उन्होंने लॉन्च किया था, उसके बारे में इंफॉर्मेशन बताई थी। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, वो आपको एक छोटा सा कोई डायरी कुछ कैरी करना है अपने साथ at the time of presentation, उसे नोट डाउन कर लेना है।
एक दो क्वेश्चन डेफिनेटली एचआर राउंड में पूछ लिए जाते हैं इससे, जो आपको प्रेजेंटेशन बताया जाएगा कि आप मोर फोकस्ड और कॉन्सेंट्रेट होकर इस प्रेजेंटेशन को सुने। ओके, जैसे ही आपका प्रेजेंटेशन कंप्लीट होगा आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के नंबर आएगा। डॉक्यूमेंट को आपको किस किस चीज़ का ख्याल रखना है वो आपके कॉल लेटर में क्लियरली मेंशन होता है। सभी डॉक्यूमेंट्स ओरिजिनल फॉर्मेट उनकी होनी चाहिए और अलॉन्ग विद वन या टू फोटोकॉपी जो उसमें क्लियरली मेंशन होगा वो आपको फोटोकॉपी लेनी है। ऑलरेडी आप कहीं किसी ऑर्गेनाइजेशन में काम कर रहे हैं तो आपको एनओसी की रिक्वायरमेंट होगी, एनओसी कैरी करना होगा साथ में। उसके बाद में वन बाई वन कॉल करेंगे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का। डॉक्यूमेंट वेरीफाइड होने के बाद में आपको एक स्लिप पेपर दे दिया जाता है जिसमें आपकी बेसिक कुछ कोड लिखा होगा कि हाँ डॉक्यूमेंट वेरीफाइड है। आपको जीडी, जीटी और इंटरव्यू के लिए भेजा जाएगा। अब ये जो राउंड्स होते हैं, ग्रुप डिस्कशन, ग्रुप टास्क और इंटरव्यू, एक पर्टिकुलर इनका कोई पैटर्न नहीं है कि पहले ग्रुप डिस्कशन होना है, ग्रुप टास्क होना है, इंटरव्यू रैंडम होते हैं। जिस तरह से पैनल अवेलेबल है उस तरह से कराता है। किसी का ग्रुप टास्क पहले होगा, इंटरव्यू बाद में होगा, जीडी पहले होगा, तो किसी भी वे में करा सकते हैं जिस तरह से पैनल अवेलेबल है। अब हम लोगों को इन चीज़ों में ख्याल ये रखना है कि जीडी, जीटी और इंटरव्यू के लिए प्रिपरेशन कैसे करना है, किस तरह से परफॉर्म करना है कि हम मैक्सिमम मार्क फैच कर सकें। ओके, तो पहले देख लेते हैं हम लोग ग्रुप डिस्कशन। जैसे ग्रुप डिस्कशन में आपका फाइव मेंबर्स का एक ग्रुप बना दिया जाएगा। फाइव का लास्ट टाइम जब मैं गया था तो फाइव का बनाया था, एक कम या ज़्यादा भी हो सकता है, वो डिपेंड करता है पर्टिकुलर डे कितने नंबर ऑफ स्टूडेंट्स को कॉल करा है IOCL ने। ग्रुप बनाते ही आपको एक रूम में भेजा जाएगा जहाँ सर्कुलर वे में चेयर पड़ी होंगी। दो ऑब्जर्वर रहते हैं, माइट बी साइकेट्रिक्स डिपार्टमेंट से सब, एक मेरे टाइम पर एक सर थी, एक मैम थी। वो आपको ग्रुप डिस्कशन के दो तीन टॉपिक बताएंगे। जैसे मेरे टाइम पे बताया था is cricket suppressing other sports in India, तो ये हम लोगों ने चूज किया था। पांच लोगों का ग्रुप था। आपको जो इन, इन ग्रुप डिस्कशन में चीज़ों का ख्याल रखना है वो क्या करना है कि बहुत इसे रैंडम नहीं बनाना है कि कहीं पे कुछ भी बोल रहे हो, कुछ भी कर रहे हो। एक पर्टिकुलर वे में ग्रुप डिस्कशन चलना चाहिए। जैसे ही आपको वो परमिशन देंगे ग्रुप डिस्कस करने की, उसके बाद में किसी एक को इंट्रोड्यूस करना है कि टॉपिक एक्चुअली है क्या है। उसके बाद में वन बाई वन सब लोगों को उसके बारे में बोल रहे हैं। आप जैसे is cricket suppressing other sports in India, तो आप इसके फेवर में भी बोल सकते हैं, इज एक्चुअली ट्रू और नॉट, और अगर इसके अपोज में भी बोलना है कुछ तो बोल सकते हैं। ग्रुप डिस्कशन सिंपली कि आपका इसके बारे में क्या ओपिनियन है, क्या सोचते हैं, वो आपको बात रखनी होगी वहाँ पे। ख्याल ये रखना है कि जहाँ बैठे हुए हो वहाँ प्रॉपर आपको स्ट्रेट होके बैठना है, ऐसे पैर फैला के बैठे हो, पैर के ऊपर पैर रखे हो, कहीं देख रहे हो, कुछ कर रहे हो, किसी को बार बार इंटरप्ट कर रहे हो, ऐसा नहीं होना चाहिए। एक सिस्टमेटिक वे में बोलें। और मीन वाइल कहीं लग रहा है कि किसी के पॉइंट से आप डिसएग्री करते हैं तो पोलाइटली उसे इंटरप्ट कर सकते हो।
ग्रुप डिस्कशन पूरा होने के बाद में अराउंड सेवन एट मिनट्स जो भी दिया जाता है, जनरली इतना ही दिया जाता है, टेन मिनट्स मान के चलो। उसके बाद में आपको इसे कंक्लूड करना होता है। तो कोई ग्रुप मेंबर कोई भी एक हो, वो उसे कंक्लूड कर सकता है कि एक्चुअली ग्रुप डिस्कशन का कंक्लूजन क्या है, व्हाट एक्चुअली यू डिस्कस्ड, किन जो थिंग्स हैं जिन्हें एम्फेसाइज करने की ज़रूरत है वो पैनल के सामने रख सकते हैं। ख्याल ये रखना है एटलीस्ट सभी लोगों को बोलना है, एक दो मिनट जो भी पॉसिबल हो। ऐसा नहीं है कि कुछ नहीं आ रहा, कुछ बोल ही नहीं रहे। अगर आपको कुछ समझ नहीं आ रहा टॉपिक के बारे में क्या है, तो एक दो लोगों को पहले सुनो, वो क्या बोल रहे हैं, उनसे आइडिया लगेगा क्या एक्चुअली है, उसके बारे में अपने पॉइंट्स रखो जो भी हो, but at least you have to speak something. एकदम नम होके नहीं बैठना है, कुछ ना कुछ बोलना है। जैसे ही आपका ग्रुप डिस्कशन कंप्लीट होगा, फिर आपको ग्रुप टास्क के लिए भेजा जाएगा। ग्रुप टास्क में एक्चुअली क्या है, इसमें कोई सिचुएशन दे दी जाती है जिससे आपको आ, कुछ कंक्लूसिव स्टेटमेंट पे पहुँचना पड़ेगा, कुछ स्टेबलाइज करना पड़ेगा कि ये प्रॉब्लम है, how actually your group can tackle with this problem. जैसे हमारे टाइम पे ग्रुप जो टास्क दिया गया था, that was education is all about placement package mentality in India. Generally होता क्या है, अगर इंडिया में देखा जाए तो एजुकेशन आप आईआईटी से हैं, एनआईटी से हैं, स्टेट इंजीनियरिंग गवर्नमेंट कॉलेज से हैं, तो आपका जो फाइनल प्लेसमेंट होता है लोगों का उस पर ख्याल ज़्यादा होता है कि हाँ उसका पैकेज अच्छा है, मतलब उसकी क्वालिफिकेशन अच्छी है, उसकी एजुकेशन अच्छी है, वो कॉलेज अच्छा है। और मीनवाइल इसी के साथ क्या हो रहा है, जो हमारी मॉरल वैल्यूज़ हैं, एथिकल वैल्यूज़ हैं, और जो सोसाइटी में कॉपअप या बीइंग ए सोशल एनिमल्स लोगों के साथ कैसे कॉपअप करने, वो कहीं ना कहीं छूट जाती हैं। तो ये जो मेंटलिटी बन रही है इंडिया में कि प्लेसमेंट पैकेज देख के कॉलेज को चूज करना है और education is all about placement package, तो इसका कैसे सॉल्यूशन निकालना है, इन चीज़ों को डिस्कस करना होगा। ग्रुप टास्क में अराउंड फाइव या टेन मिनट्स दी जाएगी। वन बाई वन अपने पॉइंट्स को रखना है। सिमिलरली होगा, ईच एंड एवरी मेंबर को इन्वॉल्व होना है। ऐसा लगना चाहिए एक्चुअली यू आर एक टास्क है and you are talking to find out some solution, किस तरह से इन चीज़ों को हम प्रॉब्लम जो है टास्क की उसे सॉल्व कर सकते हैं। प्रॉपर पोस्चर बना के बैठना है, अच्छे से बैठना है, डिसेंट वे में। वो ऑब्जर्वर में आपको ऑब्जर्व कर रहे होंगे, दो दो मिनट एक एक मिनट जो भी पॉसिबल है उतना बोलना है, सभी को बोलना है, इन्वॉल्व होना है। ऐसा नहीं लगना चाहिए कोई एक एक्सट्रीम लेवल पे ही कुछ बोल रहा है, उसका कुछ और लोगों से इंटरेक्शन नहीं है, अपनी बात ज़बरदस्ती या फोर्सफुली अदर मेंबर्स को ऊपर वो सुपर इम्पोज कर रहा है। अपनी बात को रखो, other member can be agree and disagree, और फाइनली आपस में डिस्कस करके उसका कंक्लूजन कुछ कंक्लूड करो और फिर पैनल आपसे पूछेगा इस कंक्लूडेड, तो you can conclude it. Okay, तो ग्रुप डिस्कशन हो गया, ग्रुप टास्क हो गया। इसके बाद नंबर आता है आपका इंटरव्यू का।
इंटरव्यू में जनरली IOCL में थ्री राउंड्स होंगे, introduction, HR round and technical round. और ये थ्री राउंड्स का मतलब ये नहीं है सेपरेट होंगे, साइमल्टेनियस प्रोसेस में चलते हैं। आप जैसे ही इंटरव्यू के लिए आपका कॉल आएगा, आपको इंटरव्यू रूम में एंटर करेंगे, फाइव या सिक्स मेंबर्स होंगे। मेरे टाइम पे लास्ट ईयर मैंने दिया था गुड़गांव में, वहाँ सिक्स मेंबर्स थे टोटल, जिसमें टेक्निकल एक्सपर्ट रहेंगे, चेयरपर्सन रहेंगे और एचआर डिपार्टमेंट से मैम थी एक। तो जाते ही आपको इंट्रोडक्शन के बारे में बोला जाएगा कि introduce yourself, tell something about yourself. तो इसमें क्या होता है, कुछ लोग बहुत ज़्यादा डेप्थ में बताने लगते हैं कि लाइक अपना बारे में, अपनी फैमिली के बारे में, सिबलिंग्स के बारे में, उनके प्रोफेशन के बारे में। तो ये सब कुछ बताने की ज़रूरत नहीं। इंट्रोडक्शन में सिंपली अपने आप को इंट्रोड्यूस करो, कहाँ से बिलोंग करते हैं उस चीज़ को बताओ, अपने पेरेंट्स के बारे में बता सकते हो, पेरेंट्स के प्रोफेशन के बारे में बता सकते हो। दैट्स इट. सिबलिंग्स को ये डिस्कस करने की ज़रूरत नहीं है। बेसिक अपना <clears throat> बीटेक किस ईयर में कंप्लीट किया है, अगर हायर स्टडी है तो कहाँ से कंप्लीट की है, और मोर अबाउट अगर कहीं पे वर्किंग हो तो उसके बारे में बोल सकती हूँ, और अपनी हॉबीज देर से बहुत प्रिसाइज्ड मैनर में बताना है, बहुत ज़्यादा डेप्थ में नहीं बताना है इंट्रोडक्शन को। उसके बाद में आपका चालू होता है इंटरव्यू, जिसमें HR and technical question simultaneously उसमें रहेंगे। ऐसा नहीं है कि पहले एचआर चल रहा है फिर टेक्निकल, आपसे कभी एचआर के क्वेश्चन पूछ लिए जाएंगे बीच में, कभी टेक्निकल वाले क्वेश्चन पूछने जाएंगे। तो इस चीज़ को लेके थोड़ा सा वो रहना है कि हाँ मिक्स क्वेश्चन है, जो क्वेश्चन आएगा उसके according you have to answer. देख लेते हैं एचआर में मैंने इंटरव्यू दिया था तो किस तरह की चीज़ें पूछी गई थी। एचआर में मेरे टाइम पर एक मैम थी जिन्होंने सबसे फर्स्ट क्वेश्चन जो मुझे पूछा था, what is success for you. अब ये एक सब्जेक्टिव थिंग है, success person to person depend करती है। Like I replied that for me success is satisfaction happiness. मैंने बहुत प्रिसाइजली आंसर दिया था। देन उन्होंने काउंटर क्वेश्चन पूछा कि मनी रिक्वायर है कि नहीं। Like I said that satisfaction happiness, she asked me that is money is the part of it और नॉट. तो सिंपली आई सेड दैट कि हाँ वो एक इंटीग्रल पार्ट है सक्सेस का। ऑब्वियसली इतना मिनिमम हमारे पास तो मनी होना ही चाहिए कि हम अपनी लाइवलीहुड को और जो डेली लाइफ की नीड्स हैं उसको फुलफिल कर सकें। ऐसा नहीं है कि हाँ एक रेट रन वाले के चूहों की तरह या किसी की तरह दौड़ रहे हैं मनी के पीछे। हाँ मिनिमम अमाउंट जो होनी चाहिए डिसेंट लाइफ के लिए वो होनी चाहिए। तो similar the next question she asked this, is money play a vital role in success. तो हाँ ठीक है, मल्टीपल आंसर्स होते हैं इनके, अपने अकॉर्डिंग दे सकते हो कि हाँ मनी एक वाइटल रोल प्ले करती है, बट इतना भी नहीं है money is the everything. You have to make a balance कि हाँ मनी सक्सेस का पार्ट है, but this is not about कि money is the success. Okay, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन जनरली वो एचआर में आपको पूछेंगे, मोस्ट कॉमन क्वेश्चंस होते हैं, almost everyone will have to face this question, why do you want to join IOCL। तो ऐसा कुछ नहीं बताना है कि हाँ क्या पैसा बहुत मिलेगा, महारत्ना कंपनी है, जाके कुछ काम नहीं करना, बैठना है। एक इसमें प्रोफेशनल वे में आंसर देना है कि हाँ IOCL है जिसमें बीइंग एन इलेक्ट्रिकल इंजीनियर आपको एक्सपोजर ज़्यादा मिलेगा, कैरियर का बैलेंस बना सकते हो आप प्रोफेशनल पर्सनल लाइफ में, ऑब्वियसली पर्क एंड अलाउंसेस बहुत हैं, और आप सोसाइटी को भी सर्व कर सकते हो being in IOCL। Research and development department में अगर आप जाते हो तो वहाँ से कुछ इनोवेटिव या कुछ क्रिएटिव अपने जो आइडियाज़ हैं उन्हें इंप्लीमेंट कर सकते हो। आपको एक प्लेटफॉर्म मिलेगा बीइंग एन इलेक्ट्रिकल इंजीनियर अपने आप को एक्सपोज एक्स उस फील्ड को ज़्यादा से ज़्यादा एक्सप्लोर करने के लिए, तो ये बातें रख सकते हो। और भी चीज़ देख सकते हो, उसमें बहुत सारी चीज़ें होती हैं, बट थिंग इज़ दैट कि ऐसा नहीं फील होना चाहिए कि हाँ एक लग्जरियस लाइफ आप देख रहे हो IOCL में जाके, मनी ओनली देख रहे हो, तो इन चीज़ों से थोड़ा सा अवॉइड करना है। Why did you resign your last job और रिजाइनिंग, या आपने क्यों ज्वाइन कर दिया लास्ट जॉब को, रिजाइन क्यों कर दिया, या रिजाइन करने के बारे में क्यों सोच रहे हो। इसमें एक खास बात याद रखना है, मोस्ट ऑफ द लोग क्या करते हैं जब इस तरह के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं तो IOCL में अगर इंटरव्यू दे रहे हैं तो IOCL की वो कुछ पॉजिटिव पॉइंट्स बताएँगे कि इसलिए मैं पुराने जॉब को रिजाइन कर रहा हूँ कि IOCL में ये मेरे लास्ट जॉब की कंपैरिजन में बेहतर अपॉर्चुनिटीज़ हैं, ये इस वे में अच्छा है। और जिस ऑर्गेनाइज में ऑलरेडी काम कर रहे हैं या अबाउट टू रिजाइन उसके बारे में बुराइयाँ करते हैं, कुछ ऐसा बोलते हैं कि वर्किंग कल्चर अच्छा नहीं है या पर्क अलाउंसेस अच्छी नहीं है, कुछ नहीं है, तो ये एक नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ता है आपके जो रिक्रूट करने वाले रिक्रूटर्स पर। आपको करना क्या है, एक बैलेंस बनाना है कि हाँ IOCL बेटर है than of the previous company, but वो भी अच्छा है, ऐसा नहीं है वो ख़राब है। You are working there since last four five years और जो भी है वो भी अच्छा कंपनी है, बट यहाँ मुझे लग रहा है अपने आप को ज़्यादा एक्सप्लोर करने के चांसेस मिलेंगे या मोर अपॉर्चुनिटी मिलेंगी there the last one in which I was working. तो इस वे में आप बता सकते हो कि IOCL अच्छा है, मैं यहाँ जाना चाह रहा हूँ, बट मेरी पुरानी कंपनी ख़राब नहीं। ओके, इस तरह से आंसर डिप्लोमेटिक वे में देने की कोशिश करना इस चीज़ की। अबाउट योर हॉबीज़ पूछते हैं, हॉबीज़ के बारे में कुछ बेसिक बता सकते हो, जनरली लोग क्रिकेट बताते हैं तो उसके बारे में थोड़ा बेसिक पढ़ लेना कि हाँ अभी कुछ एशिया कप जैसे हुआ है, वर्ल्ड कप कब होने वाला है, और फीमेल्स जो क्रिकेट टीम है उनका कुछ टूर्नामेंट चल रहा था वो क्या है, पिच की हमारी कितनी उसका लेंथ होता है, और थोड़ा बहुत बेसिक देख लेना, लाइक हॉबीज़ बोल दिए और you do not know anything about hobbies, simply एक दो क्वेश्चंस पूछ सकते हैं उससे। और अदर थिंग जो हमारे एचआर राउंड के लिए रहते हैं, closest refinery from your home related question, what is mean like मैं जैसे आगरा से प्रॉपर बिलोंग करता हूँ, तो वहाँ जो क्लोजेस्ट IOCL की रिफाइनरी है तो मथुरा है, तो मुझसे उससे रिलेटेड चार पाँच क्वेश्चंस पूछे गए थे कि मथुरा रिफाइनरी कब स्टेबलाइज हुई थी और किस तरह का काम चल रहा है वहाँ, किस प्रोजेक्ट्स पे काम हो रहा है, और बेसिक जो थिंग्स हैं वहाँ पाइपलाइंस कहाँ से कहाँ कनेक्ट करती हैं, तो आप जहाँ से बिलोंग करते हो उसके नियरेस्ट कौन सी रिफाइनरी है वो पूछेंगे आपसे, आपको बता देनी है, फिर उससे रिलेटेड दो चार क्वेश्चंस पूछ सकते हैं, तो इस चीज़ को ख्याल रखना है।
प्रेजेंटेशन बेस्ड IOCL प्रोडक्ट और स्कीम्स रहती हैं, जैसे आई टोल्ड यू इनिशियली कि जब आप प्रेजेंटेशन रूम में थे तो आपको कुछ IOCL के प्रोडक्ट्स के बारे में, स्कीम्स के बारे में, जो अपना बिजनेस वो एक्सपेंड कर रहा है डिफरेंट एरियाज में, लाइक पॉलीमर्स हो गए, रिन्यूएबल एनर्जी रिसोर्सेज हो गए, IOCL की एडवांस फ्यूल एफिशिएंट जो फ्यूल्स को इंक्लूड कर रहा है, तो उन चीज़ों के बारे में कुछ पर्टिकुलर नेम्स बताएँगे, उनका ख्याल रखना है, उनसे रिलेटेड क्वेश्चंस आ सकते हैं, एचआर में एक्सपेक्टेड होते हैं, मोस्ट ऑफ द लोगों से पूछे जाते हैं। तो एचआर के मीनवाइल यही क्वेश्चंस हैं, इनके अलावा भी कुछ पूछ सकते हैं। तो ऐसा कुछ नहीं है कि आपको पर्टिकुलर उसका प्रिपरेशन करना है या पर्टिकुलर उनका आंसर्स देखना है, ठीक है। बेसिक थिंग्स हैं, आराम से कूल डाउन होके जिस तरह का क्वेश्चन है according that you can answer, but remember this thing कि हाँ नेगेटिव वे में नहीं बोलना है कुछ भी। जैसे मैंने स्पेसिफिकली बताया था लास्ट जॉब के बारे में, तो ऐसा नहीं करना कि बुराई करने में बैठ जाओ वहाँ कि हाँ लास्ट जॉब ऐसे छोड़ रहा हूँ, वहाँ का मेरा बॉस खराब है, कंपनी कल्चर खराब है, पार्क्स अलाउंसेस का, मैं ये सब नहीं बोल रहा हूँ। ओके, चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड पे। अब टेक्निकल क्वेश्चंस में जो जनरली आता है, टू डिफरेंट डोमेन के लोग होंगे वहाँ पे। एक वो लोग होंगे जो ऑलरेडी वर्किंग समवेयर है, जिनके पास एक्सपीरियंस है, दूसरे फ्रेशर्स होंगे। तो बीइंग ए फ्रेशर्स आपको प्रैक्टिकल थिंग से ज़्यादा नहीं पूछा जाएगा। हो सकता है आपकी ट्रेनिंग जो हुई है कहीं से तो उससे रिलेटेड थोड़ा बहुत पूछा गया। Most of the questions technical पूछे जाएँगे, लाइक like जो क्वेश्चंस पूछे गए थे लास्ट ईयर साथ के जो फ्रेशर्स थे या मुझसे भी पूछे गए थे, तो what is the difference between earthing and neutral, हाँ, सभी कोई जानता है, बोल सकते हैं इजीली। अर्थिंग किसी इक्विपमेंट्स को प्रोटेक्ट करने के लिए यूज करते हैं, लीकेज करंट को बाईपास करने के लिए, और न्यूट्रल हमारा सर्किट को कंप्लीट करने के लिए होता है, जिसमें एक्चुअल करंट फ्लो करता है। अर्थिंग में at the time of short circuit he flow करता है। व्हाट इज इलेक्ट्रोप्लेटिंग, इसलिए ये टॉपिक पूछा गया था क्योंकि पाइपलाइन में इलेक्ट्रोप्लेटिंग की नीड्स होती है कोरोजन से बचने के लिए, तो इसके बारे में थोड़ा बेसिक पढ़ लेना। ऑपरेटिंग प्रिंसिपल और थ्री फेज इंडक्शन मोटर, बहुत बेसिक क्वेश्चन है, थोड़ा ब्रीफली इसे कैसे तुम्हें डिफाइन करना है, almost everyone can define. Fax flexible AC transmission lines के बारे में थोड़ा सा पढ़ लेना। और उसके अलावा जो रिमेनिंग क्वेश्चंस हो गए, जैसे आई वाज, जब मैंने इंटरव्यू दिया था last year, at the time I was working in Rail Vikas Nigam Limited, और मैं लखनऊ रायबरेली जो प्रोजेक्ट था उसमें साइट इंजीनियर था, रेलवे इलेक्ट्रिफिकेशन का प्रोजेक्ट था मेरे पास, तो मैंने एक्सपीरियंस मेंशन किया था। तो मेरा जो मोस्ट ऑफ द क्वेश्चंस थे वो मेरे जो मैं वर्क कर रहा था उससे रिलेटेड पूछे गए थे। टेक्निकल के बेसिक क्वेश्चंस थे उन्होंने पूछे, एचआर के कुछ क्वेश्चंस पूछे as I discussed earlier, but हाँ ये जो क्वेश्चन है जिस ऑर्गेनाइजेशन में आप ऑलरेडी काम कर रहे हो उसके बारे में ये इन्फॉर्मेशन बेसिक होनी चाहिए, आपका एक्चुअली काम क्या है, आप क्या करते हो, ये क्लियरली आपको बताना है कि उन्हें समझ में आना है एक्चुअली क्या काम कर रहे हैं। जैसे मुझसे पूछा गया था different type of bonds in railway, तो हम लोग जैसे बॉन्ड्स यूज करते हैं उनके किस तरह के बॉन्ड्स यूज़ करते हैं, कब इनकी रिक्वायरमेंट होती है, इलेक्ट्रिफिकेशन के टाइम जो ट्रैक होता है उसमें यूज़ करते हैं, नॉन इलेक्ट्रीफाइड ट्रैक्स में यूज़ करते हैं, नॉन इलेक्ट्रीफाइड को इलेक्ट्रीफाइड में कन्वर्ट करते हैं, <coughs> सॉरी, तो क्या रहता है, ये चीज़ें थी। T S S traction sub station होता है, वरीड रेल होता है, कॉन्टैक्ट एंड कैटेनरी वायर रहता है। तो ये सब आपको डिपेंड नहीं करेगा बिकॉज ये मुझसे रिलेटेड क्वेश्चन थे, मेरा ऑर्गेनाइजेशन वो था इसलिए पूछे गए थे। आप लोगों को जिसमें ऑलरेडी किसी अदर पीएसयू में काम कर रहे हो, किसी प्राइवेट कंपनी में काम कर रहे हो, तो रेडी रहना है इन सब क्वेश्चंस के लिए कि वो इस तरह के क्वेश्चन डेफिनेटली पूछेंगे। और देखा जाए तो ऑन एन एवरेज IOCL में जो इंटरव्यू है वो 10 मिनट्स 15 मिनट्स से ज़्यादा नहीं चलता, बट मेरे केस में अराउंड 35-40 मिनट्स चला था बिकॉज मैं ऑलरेडी वर्किंग था और जो मेरा प्रोजेक्ट था वो कोर इलेक्ट्रिकल का ही था जिसमें मैं काम कर रहा था, और वहाँ के चेयरपर्सन थे, माइट भी उन्होंने पहले वर्क किया हो रेलवे सेक्टर्स में, तो उन्हें अच्छी खासी उसके बारे में नॉलेज थी, तो प्रैक्टिकल थिंग्स मुझसे बहुत पूछी गई थी इससे रिलेटेड। ठीक है, फिर आगे देखते हैं <clears throat> जो टेक्निकल में और बेसिक थिंग्स पूछी जाती हैं। जैसे बताया आप फ्रेशर हो तो आपसे कुछ टेक्निकल क्वेश्चंस पूछे गए as I discussed earlier. Then आपको पूछे जा सकते हैं आपका लास्ट प्रोजेक्ट, अगर आपने बीटेक किया है तो बीटेक का, एमटेक किया है तो एमटेक का, उसके बारे में बेसिक आप बता दें कि ऑब्जेक्टिव क्या है, आप क्यों इस प्रोजेक्ट को करना चाहते हो, अगर आपने प्रोजेक्ट करा है तो उसमें किस तरह की चीज़ें हैं जो सोसाइटी में चेंज ला सकती हैं या उनके एप्लीकेशंस क्या हो सकते हैं। और जो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होता है जनरली पूछा जाता है, जैसे आप कहीं एमटेक परस्यू कर रहे हो तो सिंपली पूछेंगे if you get selected in IOCL तो आपको एमटेक छोड़ना पड़ेगा, एक्सटेंशन वहाँ से पॉसिबल नहीं है। हायर स्टडी में क्यों नहीं जाना चाह रहे हो आप, एमटेक छोड़ने के लिए रेडी हो क्या, क्यों छोड़ना चाह रहे हो, आपको क्या ऐसा IOCL में दिख रहा है कि आप एमटेक की अपनी किसी आईआईटी एनआईटी से डिग्री जो कर रहे हो उसे बीच में छोड़ने के बाद में, ड्रॉप करने के बाद में IOCL ज्वाइन करोगे, तो इसके क्वेश्चंस आप प्रिपेयर कर लेना। फिर अगर आपने पीजी किया है कहीं से एमटेक तो आपसे पीएचडी के बारे में पूछा जाएगा, हायर स्टडी के लिए क्यों नहीं जा रहे हो, तो इस चीज़ को लेके आपको रेडी रहना है। मीनवाइल कुछ गैप है आपका बीटेक एमटेक करने के बाद IOCL में आए तो गैप के बारे में ऐसा नहीं कुछ इसका डिसएडवांटेज है कि गैप क्यों, आपको डिफेंड करना होगा, सिंपली ऑनेस्टली बता सकते हो कि क्या कारण है गैप के, आप एक्चुअली उसमें प्रिपरेशन कर रहे थे, कहीं जॉब कर रहे थे, कुछ और कर रहे थे, जो भी है आप ऑनेस्टली बोल दो। और एक बात का और ख्याल रखना है, जैसे कि इंटरव्यू में ऐसा तो बहुत रेयर होगा कि जो हमारा कैंडिडेट है उसे ईच एंड एवरी क्वेश्चन आ रहे हो एचआर के और जो टेक्निकल के पूछे गए हैं। अगर if you do not know answer of any particular question तो आपको इधर उधर कुछ नहीं बोलना, सिंपली से sorry sir I am not able to recall, I have not study और I have not heard about it, simply बोल दो, बैकअप कर लो उस केस में कोई प्रॉब्लम नहीं, आपको नहीं आता है, कोई इसका डिसएडवांटेज नहीं है, कोई आपके जो मार्किंग होगी फाइनल आपको मार्क्स मिलेंगे उसमें <clears throat> सॉरी, इससे रिलेटेड कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो ऑनेस्ट होके रहना है। और इंटरव्यू की एक चीज़ और ख्याल रखनी है, आपका जो रूम में एंटर करते समय किस तरह से एंटर करना है, सभी मेंबर्स को विश करना है, चेयर के पास होके खड़ा होना है, जब वो बोलेंगे आपको हैव योर सीट, जब बैठना है। तो जो नॉर्मल थिंग्स होती हैं, आप यूपीएससी जो सिविल सर्विसेज के बहुत सारे मॉक इंटरव्यू यूट्यूब पे आपको मिल जाएँगे, एक बार उसमें देख लेना, ये चीज़ें अच्छे से कवर कराई जाती हैं कि अपीयरेंस कैसा होना चाहिए, आपका ड्रेसिंग सेंस कैसा होना चाहिए, विश करना है, आते समय थैंक्स बोलना है, गेट को किस तरह से क्लोज करना है, किस तरह से ओपन करना है, ये बेसिक थिंग्स होती हैं जो मैटर करती हैं एट ऑल अगर आप इंटरव्यू के लिए जा रहे हो तो। तो इन चीज़ों का अच्छे से ख्याल रखो, देख के जाओ। और एज सच इतना कुछ बहुत ज़्यादा इंटरव्यू के डिफ़िकल्ट थिंग्स नहीं है, ईजिली कवर कर सकते हो। बीटेक के जो भी चीज़ें at the time of GATE जो पढ़ी हैं टेक्निकल, उन चीज़ों का ख्याल रखो। थोड़ा बहुत इंटरव्यू के वीडियोस देख लेना, अपने आप को कैसे कैरी करना है, किस तरह से बोलना है। जीडी और जीटी में जैसे <clears throat> कुछ लोग एकदम नम हो जाते हैं, तो वो चीज़ नहीं होनी है। एटलीस्ट स्पीक समथिंग, टॉपिक के बारे में जानकारी नहीं है, लोगों का सुनो, हाँ बोल रहे हैं कुछ, उनसे कुछ ग्रैप्स करो, उसके बाद में रिप्लाई करो, तो ये चीज़ें होती हैं। और बाकी आई डोंट थिंक सो कि वहाँ कुछ ऐसी डिफिकल्टी आने वाली है तुम लोगों को। अगर इवन तो मैंने कोशिश की है ऑलमोस्ट सभी थिंग्स को इसमें जो भी मेरा एक्सपीरियंस रहा है उसे <clears throat> कवर करने के लिए। अगर फिर भी कुछ लगता है कि मैंने मिस कर दिया है या you wanna know about particular things, तो कमेंट बॉक्स में मेक ए कमेंट्स, मैं उसे रिप्लाई करूँगा एज सुन एज पॉसिबल, जैसा ही होगा मुझे। और ठीक है, कॉन्ग्रेचुलेशन टू ऑल जो शॉर्टलिस्ट हुए हैं IOCL इंटरव्यू के लिए, और बेस्ट विशेस हैं कि फाइनल सिलेक्शन हो जाए। ठीक है, थैंक यू गाइस।